हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं सैमसंग Galaxy M30s, जो सैमसंग का एक बहुत अच्छा मोबाइल है। दूसरी तरफ है रियलमी का X2, जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो इस वीडियो के अंदर मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और किस चीज़ में कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है, आपको कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। पीछे की तरफ आपको दोनों मोबाइल्स के बॉक्स के ऊपर आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं, पढ़ सकते हैं। बाकी ऊपर की तरफ Realme X2 के बॉक्स पर रेट लिखा हुआ है अठारह हज़ार का, सैमसंग पे साढ़े पंद्रह हज़ार का। लेकिन सैमसंग मिल जाएगा आपको ऑनलाइन चौदह हज़ार में, Realme X2 सत्रह हज़ार में। चलिए देखते हैं चौदह हज़ार में सैमसंग के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, ये ऊपर की तरफ मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद आपको मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं एक टाइप सी केबल मिलती है जिसकी लेंथ आपको नॉर्मल दी गई है। क्वालिटी इस डेटा केबल की आपको अच्छी मिलती है। बाकी इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर आपको कवर नहीं दिया गया, ये इसमें कमी है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। ये पंद्रह वाट का चार्जर है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है सैमसंग के साथ चौदह हज़ार में। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस मोबाइल के साथ आपको काफ़ी बढ़िया ही सामान मिलता है। टाइप सी केबल भी है, फास्ट चार्जर भी है, कवर नहीं दिया गया, बस यही कमी है। चलिए देखते हैं अगर आप तीन हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो सत्रह हज़ार में रियलमी के X2 के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं X2 को, इसमें भी सबसे पहले ऊपर की तरफ रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, और एक दिया गया है कवर। दोस्तों इसमें अच्छी चीज़ यह आपको कवर मिलता है जो आपको सैमसंग के साथ नहीं दिया गया, इस चीज़ में रियलमी अच्छा है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको एक डेटा केबल दी गई है जिसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी है और क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। और इसके साथ भी आपको ये टाइप सी केबल ही मिलती है, लेकिन इसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है सैमसंग से। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर के अंदर काफ़ी हैवी चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। लेकिन फ़र्क ये है दोस्तों, इस मोबाइल के साथ आपको मिलता है तीस वाट का चार्जर, सैमसंग के साथ आपको पंद्रह वाट का दिया गया है, इस मोबाइल के साथ आपको तीस वाट का मिलता है, जो इस मोबाइल को तकरीबन एक घंटे के आसपास चार्ज कर देगा। और सैमसंग के मोबाइल के साथ जो आपको चार्जर मिलता है वो उस मोबाइल को कम से कम दो घंटे के अंदर चार्ज करेगा। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो वैसे तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको काफ़ी बढ़िया ही सामान मिलता है। रियलमी के साथ ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसकी कीमत तीन हज़ार रुपये ज़्यादा है। इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह अच्छे हैं। बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ग्लॉसी लुक आपको मिलता है। लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पर बहुत अच्छी लगती है। लेकिन सैमसंग के अंदर आपको दिया गया है प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन। इस मोबाइल के बैक पैनल पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ रियलमी के अंदर आपको मिलता है ग्लास लुक, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी मिलती है, तो इसमें आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। डिज़ाइन की क्वालिटी में Realme X2 ज़्यादा अच्छा है। बात करें कैमरे के बारे में तो X2 में आपको पीछे चार कैमरे दिए गए हैं, चौंसठ प्लस आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के।
फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर आपको पीछे तीन कैमरे दिए गए हैं, अड़तालीस प्लस आठ प्लस पाँच, और फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का। वैसे तो दोनों मोबाइल्स में आपको अपनी जगह कैमरे की परफॉर्मेंस नॉर्मल ही मिलती है, लेकिन ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको दिया गया है Realme X2 के अंदर। कैमरे के अंदर Realme X2 ज़्यादा अच्छा है सैमसंग के M30s से। बाकी इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको किसका डिज़ाइन अच्छा लगा आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। एक चीज़ और आप नोटिस करिएगा, सैमसंग के अंदर आपको बैक पैनल पे फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, डिस्प्ले के अंदर नहीं दिया गया। लेकिन दूसरी तरफ रियलमी के X2 में आपको डिस्प्ले के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, क्योंकि इसकी कीमत भी ज़्यादा है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो दोस्तों सैमसंग के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस का, और रियलमी के X2 के अंदर भी आपको यही साइज़ में डिस्प्ले मिलती है 6.4 इंचेस की ही। डिस्प्ले साइज़ के अंदर दोनों एक जैसे हैं और दोनों मोबाइल्स के अंदर अच्छी चीज़ ये है आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। Realme X2 के अंदर आपको जो डिस्प्ले के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है उसकी स्पीड बहुत तेज़ है, इस चीज़ में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा दोनों मोबाइल्स के यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करें तो Realme X2 में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर भी आप ऐसे ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर वैसे ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा स्मूथ, ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस आपको दिया गया है सैमसंग के अंदर। यूज़र इंटरफेस में सैमसंग ज़्यादा बढ़िया है रियलमी से। बाकी दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले में आपको बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके करीब से दिखा देता हूँ। दोनों में आपको नॉच मिलती है जो ज़्यादा अच्छी लगती है रियलमी की डिस्प्ले वाली, क्योंकि इसके अंदर आपको थोड़ी सी वी शेप में नॉच मिलती है और सैमसंग के अंदर यू शेप में। इसके अलावा डिस्प्ले के अंदर जो आपको एजिस बेजल्स दिए गए हैं वो आपको ज़्यादा कम मिलते हैं Realme X2 की डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर दोनों अच्छे हैं, डिज़ाइन में Realme X2 अच्छा है, कलर्स के अंदर आप देख सकते हैं दोनों ही डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया लग रही हैं, लेकिन मुझे पर्सनली सैमसंग की एमोलेड डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी लगी। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। रियलमी के X2 में वॉल्यूम के बटन्स भी लेफ्ट साइड पर ही मिलते हैं। दोनों मोबाइल्स में आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो सैमसंग में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन मिलता है। Realme X2 के अंदर पावर का बटन दिया गया है। ऊपर की तरफ दोनों मोबाइल्स में आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिलता है। Realme X2 का डिज़ाइन आपको साइडों से सिल्वर कलर में मिलता है, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। इसके अलावा दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, हालांकि सैमसंग की कीमत तीन हज़ार रुपये कम है, तो इस चीज़ में आपको सैमसंग ज़्यादा अच्छा मिलता है। सैमसंग के अंदर आपको चौंसठ जी बी में से मिलती है पचास जी बी के आसपास और रियलमी के X2 में इक्यावन जी बी के आसपास। अभी मैंने इसमें कुछ एप्लीकेशंस इंस्टॉल करी हैं, जिस वजह से इसकी मेमोरी दो जी बी कम हो गई। तो तकरीबन आपको दोनों मोबाइल्स में बराबर ही मेमोरी मिलती है। Realme X2 में एक जी बी ज़्यादा है, लेकिन इस चीज़ में सैमसंग ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसकी कीमत तीन हज़ार कम है। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का पाई वर्जन मिल जाता है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स में प्रॉपर बड़ी विंडोज़ दी गई हैं। सैमसंग का यूज़र इंटरफेस आपको और ज़्यादा अच्छा मिलता है रियलमी से।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Realme के X2 में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की और सैमसंग के M30s में बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की। बैटरी बैकअप वैसे तो दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है, बैटरी में दोनों अच्छे हैं, लेकिन और भी ज़्यादा बढ़िया मिलता है आपको सैमसंग के अंदर। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो सैमसंग के अंदर आपको एक दिन का आराम से बैटरी बैकअप मिल जाएगा और एक दिन से ज़्यादा ही मिलता है अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं। बैटरी में सैमसंग बढ़िया है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो Realme के X2 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 730G processor और सैमसंग के M30s में आपको दिया गया है एक्सिनोस का 9611 प्रोसेसर। अब दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको काफ़ी बढ़िया ही परफॉर्मेंस मिलती है। जैसे अगर आपको पबजी वगैरह खेलने के लिए मोबाइल लेना है तो सैमसंग के अंदर आपको काफ़ी अच्छी ही परफॉर्मेंस मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Realme X2 आपको बाकी और एप्लीकेशंस के अंदर और ज़्यादा हैवी यूज़ के अंदर आपको ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस देगा। प्रोसेसर के अंदर वैसे ज़्यादा बढ़िया आपको Realme का X2 ही मिलता है। इसके अलावा दोस्तों ये सारी खूबियाँ और कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। और सैमसंग का मोबाइल चार्ज होने में तकरीबन दो घंटे का टाइम लेगा, वहीं दूसरी तरफ Realme X2 एक से सवा घंटे के अंदर चार्ज हो जाएगा। ये इस मोबाइल की सबसे बड़ी खूबी है कि इसके साथ आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए ये आपकी ज़रूरत के ऊपर ही मैटर करता है कि आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि कुछ चीज़ों में Realme X2 बढ़िया है, कुछ चीज़ों में सैमसंग। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले तो डिस्प्ले में दोनों अच्छे हैं, लेकिन सैमसंग की चूँकि कीमत कम है तीन हज़ार रुपये, तो आप सैमसंग खरीदिएगा। इस मोबाइल के अंदर आपको डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है कम कीमत के अंदर ही। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो भी आप सैमसंग M30s ही खरीदिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है X2 के अंदर, आप X2 खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो प्रोसेसर के अंदर वैसे दोनों अच्छे हैं, लेकिन और भी ज़्यादा बढ़िया आपको मिलता है Realme का X2 ही। दोस्तों आप Realme X2 लीजिएगा प्रोसेसर के लिए। आखिर में अगर आपके लिए डिज़ाइन मैटर करता है, आपको डिज़ाइन की क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आपको X2 के अंदर ही ज़्यादा अच्छी मिलती है, ग्लास लुक दिया गया है। सैमसंग के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है, तो अच्छे डिज़ाइन के लिए भी आप X2 खरीदिएगा। तो सैमसंग के अंदर तीन खूबियाँ हैं, एक तो इसकी बैटरी, दूसरा इसकी डिस्प्ले, तीसरा इसकी रैम और इंटरनल स्टोरेज, जो कम कीमत में ही आपको Realme X2 के बराबर मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Realme X2 में आपको ये खूबियाँ मिलती हैं, सबसे पहले इसका कैमरा, दूसरा इसका डिज़ाइन, तीसरा इसका इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर, चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और पांचवा दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको चार्जर काफ़ी ज़्यादा फास्ट मिलता है। इस मोबाइल में आपको पांच खूबियाँ मिलती हैं। तो दोनों मोबाइल्स अपनी अपनी जगह काफ़ी बढ़िया हैं,
बस ये आपकी ज़रूरत के ऊपर ही मैटर करता है कि आपकी ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है।
तो दोस्तों मुझे वैसा पर्सनली इन दोनों मोबाइल्स में Realme X2 ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मुझे इस मोबाइल का काफ़ी फास्ट लगा। आप मुझे बताइएगा कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ जो ये घंटी का निशान है उसे भी दबा दिएगा ताकि नई कंपैरिजन की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।